नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों 11, 12 और 13 दिसंबर के दिन मिथुन राशि वाले जातकों के जीवन में कुछ ऐसी बातें होंगी, कुछ ऐसी बड़ी घटनाएं होंगी जिनके कारण इनके पैर कांप जाएंगे। आप चाहे तो हमसे लिखवा कर ले सकते हैं, परंतु इस वीडियो को आप जितनी जल्दी हो सके देखने की अवश्य कोशिश करें, क्योंकि मिथुन राशि वाले जातकों के जीवन में बहुत सारी ऐसी बातें होंगी, बहुत सारी ऐसी घटनाएं और बहुत सारे ऐसे परिवर्तन होंगे जो आपको अंदर से झकझोर देने वाले हैं, आपके जीवन में आपको खुशियां देने वाले हैं और कई प्रकार की मुसीबतों से आपको छुटकारा भी अवश्य दिलवाने वाले हैं। ऐसे में आपको बताएंगे इस वीडियो के मध्य में महत्वपूर्ण उपाय के बारे में, जिनको आजमाने से जीवन में लाभ की प्राप्ति हो सकती है और कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी का आगमन हो सकता है। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको बड़ी खुशखबरी भी सुनने को मिल सकती है, जिससे कि आपका मन काफी प्रसन्न होंगे। शनिदेव और कुबेर महाराज का आशीर्वाद आपके ऊपर सबसे अधिक रहेगा, जिनसे आपको अपने कारोबार में पहले से अधिक धन लाभ मिल सकता है। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ सकता है। आने वाला समय आपके लिए अच्छा रह सकता है। नौकरी करने वाले लोगों को प्रमोशन मिल सकता है। इसके अलावा सैलरी में बढ़ोतरी होंगी। शनिदेव जी का नाम लेकर जिस भी कार्य की शुरुआत करेंगे, आपके लिए आने वाला समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। शनिदेव जी की कृपा से आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सक्षम होंगे और विशेष बड़ी खुशखबरी का आगमन भी आपके जीवन में होने वाला है, जो आपको सुख समृद्धि में, धन दौलत में बढ़ोतरी करने में आपका सहयोग कर सकता है। आपके जीवन में कार्यकारी योजनाओं को बनाना जाना और आपके जीवन में खुशियों का पालन करना आपके लिए बहुत ही आवश्यक हो सकता है, क्योंकि इस समय आपको जीवन के तमाम प्रकार के पहलुओं से निजात मिल सकता है और कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी का आगमन भी आसानी से होने वाला है, जो आपको जीवन की तमाम प्रकार की वैसी परिस्थितियों से छुटकारा दिलवाएगा जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल और काफ़ी ज़्यादा आपके जीवन में परेशानीदायक हो सकता है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि इस समय आपको अलग अलग क्षेत्रों से काफ़ी नई और काफ़ी खास जानकारी की प्राप्ति भी अवश्य होने वाली है। आप अपने मनचाहे फलों की प्राप्ति कर सकोगे। आपकी किस्मत में चारों दिशाओं से खुशियों की बरसात होने वाली है। नौकरी के क्षेत्र में आपका अधिकार बढ़ सकता है। आपको किसी परीक्षा प्रतियोगिता से संबंधित शुभ समाचारों की प्राप्ति हो सकती है तथा आपका आर्थिक स्थिति भी पहले से काफ़ी अच्छे होंगे। परिवार में आपका खुशी का माहौल रह सकता है। इसलिए इसके लिए आने वाला समय आपके लिए बहुत ही शुभ रहेंगे। शनिदेव जी की कृपा से आपको अपने काम काजों में प्रगति हासिल होंगी। जो लोग विद्यार्थी वर्ग के हैं उनको शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा फल मिल सकता है। आप अपनी अधूरी मनोकामनाओं को पूरा कर सकते हैं। आप लोगों को अतिरिक्त आय के स्रोत हासिल होंगे। कार्यस्थल में आपकी तारीफें होंगी। मानसिक तनाव भी आपका कम रहेगा। आप आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे। आपकी सेहत भी पहले से काफ़ी बेहतर बने रहेंगी। मानसिक आपका कम हो सकता है और धन आपको वापस मिल सकते हैं। विरोधी से कुछ बड़ी बातें भी आपको सुनने को मिलेंगी, जिससे आपके जीवन में आपको बेहतर उपायों को करने के मौके मिलेंगे। आपके कार्य के मुताबिक भी आपके जीवन में आपको परेशानी को खत्म करने के मौके मिल सकते हैं। सामान्य परिस्थितियां भी आपके लिए बेहतर बन सकती हैं। उचित परिणामों को प्राप्त कर सकोगे। आपको धैर्य के साथ कार्य क्षेत्र में लगातार प्रयास करने होंगे। आपके जीवन में आपको तपना भी बढ़ेगा और कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। आपकी योजनाएं भी बेहतर होंगी। पुराने कार्यों में आपको छुटकारा मिल सकता है। शांतिपूर्वक मामला भी आपके घर परिवार में बना रहेगा। जीवन साथी के साथ घूमने जाने का आयोजन कर सकते हैं। लोगों से आपको बेहतर सहयोग मिल सकता है। अतिरिक्त आय भी प्राप्त होंगी। आपके सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी। आपके पारिवारिक जीवन में आनंददायक खुशियां रह सकती हैं। आपके सारे अधूरे कार्य भी पूरे होंगे। अगर आप नया वाहन खरीदना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए शुभ रह सकता है। कार्यस्थल में आपके जीवन में कोई आपके द्वारा कार्य किया जा सकता है। आपको निवेशों से फायदे होंगे। आपको संतान पक्ष से संबंधित सारी की सारी परेशानियां अवश्य दूर होंगी। तो दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आपके जीवन में लगातार खुशियों की बरसातें होने वाली हैं। आपको खुशियों के अपार सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है। कार्य क्षेत्र में आपको अलग अलग क्षेत्रों से काफी नई और काफी खास जानकारी की प्राप्ति हो सकती है। लोगों के साथ बैठने उठने और आपके जीवन में आपको विशेष अनोखा परिवर्तन होने के मौके मिल सकते हैं। समाज में आपको अलग से भी मिल सकते हैं। आपको माता पिता का पूरा सहयोग मिल सकता है। आप अपने पिता का धन अपने व्यवसाय में लगा सकोगे। आप अपने प्रेम जी विवाह को अवहित कर सकते हैं। आपको खुशी का समाचार मिल सकता है। दोस्तों, आपको नौकरी और व्यवसाय में मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होंगी। आपको कड़ी मेहनत और प्रयासों से आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। आपकी पदोन्नति हो सकती है। करियर में आगे बढ़ने में भाग्य भी साथ दे सकता है। आपको जीवन साथी से कोई शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। धन प्राप्ति का योग भी आपके कुंडली में रह सकता है। धार्मिक और सामाजिक कार्यों में हिस्सा लेने से आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होंगी। प्रतियोगी परीक्षा में अच्छी सफलता मिल सकती है। आपको नौकरी का प्रस्ताव मिल सकता है। नौकरी और कारोबार में आपकी किस्मत भी आपका पूरा साथ देंगी। बिगड़े हुए कार्य भी बनेंगे। नौकरी के क्षेत्र में आपको कई बड़े अवसरों की प्राप्ति होंगी। आप जितना अधिक मेहनत करेंगे आपको उतनी ही अधिक सफलता की प्राप्ति होंगी। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही खास रह सकता है। आपके जीवन में खुशियां मिल सकती हैं। आर्थिक तंगियों से आपको छुटकारा मिल सकता है और आपके भाग्य भी आपका साथ देने वाला है। भाग्य के साथ देने के कारण आपके जीवन की रुकी पड़ी योजनाएं भी पूरी होंगी। कार्य क्षेत्र में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति हो सकती है। आपके समय काफी अच्छा रह सकता है। मित्रों, आपको खूब सारे धन दौलत की प्राप्ति होंगी। आपके जीवन में आपको कोई नया मोड़ आने से आपके जीवन में कोई प्रवेश कर सकता है। आप अपने व्यापार व्यवसाय को आगे बढ़ाने का प्रयास कर सकते हैं। व्यापार में उन्नति मिलेंगी। शौर्य और पराक्रम में वृद्धि होंगी। नौकरी पेशा वाले लोगों को तरक्की हासिल होंगी। उच्च अधिकारियों की तरफ से आपको अच्छे कामकाजों की तारीफें मिल सकती हैं। आप अपने जीवन में खुशियों को प्राप्त कर सकोगे। आपको कार्य क्षेत्र में, ऑफिस में काफी ज्यादा अच्छा महसूस होंगे। आप अपने काम काजों में शुभ परिणामों की प्राप्ति कर सकते हैं। नई तकनीकी को सीखने का मौका मिल सकता है। शेयर बाजार में निवेश किए गए पैसों में अचानक बड़ी मात्रा में लाभ होंगे। लेन देन और निवेश में आपको किस्मत का साथ मिल सकता है। आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। आपको बहुत ही जल्द बड़ी कामयाबी मिल सकती है। समाज में आप अपनी अलग पहचान बनाने में सक्षम रह सकते हैं। समय के साथ साथ आपको अपने जीवन में नई परिवर्तन होता हुआ दिखाई दे सकता है। नए लोगों से आप संपर्क में आने से आपको कोई बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी की प्राप्ति होंगे। आपके थोड़े से प्रयासों से आपके सभी कार्य सफल होंगे। मित्रों, आप अपने कामकाजों में लगातार सफलता को हासिल कर सकते हैं और बिगड़े बिगड़े हुए कार्य को पूरा कर सकोगे। मित्रों, आगे की जानकारियां जो भी आपको बताई जा रही हैं वे सारी के सारी रहस्यमय और काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। इसलिए आप लोगों से विनती है कि आप आगे की जानकारियों को पूरा गौर खुशियों को पाने के लिए आप इसे इम्प्लीमेंट में जरूर करें। मित्रों, आप अपने किस व्यापार व्यवसाय में अच्छा खासा लाभ को अर्जित कर सकते हैं। आप अपने किसी प्रिय मित्र से मुलाकात कर सकोगे जिनसे कि आपको आनंद की प्राप्ति होंगी। आपके मन में, आपके मन में काफी बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। आपको अलग अलग क्षेत्रों से काफी नई और अच्छे शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम और सुखों की बरसात हो सकते हैं। आप अपने जीवन साथी और स्वयं के साथ समय बिता सकोगे। काम के सिलसिलों में आपको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ सकता है। मित्रों, आपको अपनी सेहत का ध्यान रखने होंगे। आपको शादीशुदा लोगों के गृहस्थ जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी का आगमन हो सकता है और आपको संतान सुखों की प्राप्ति होंगी।